तो दोस्तों हमारे पांच आगे हैं यहां पे Realme 7 Pro जी हां Realme 7 Pro जो की हाली में लेंच हुआ था और हम लोग आज इसकी करने जा रहे हैं अन्बॉक्सिंग प्लस आपको बताने वाले हैं इसके बारे बहुत कुछ क्योंकि बहुत बड़ा कच्चा चिटा मैंने इसके पर त्यार किया है और इसके बाद आप डिसाइड कर पाएंगे कि आपको यह फोन लेना चाहिए और नहीं लेना चाहिए वैसे हमारे सल्मान भाई सामने खड़े हैं तो यह लगता है कंपनी को कि सल्मान भाई की शेकल देखके तो बंदा ले लेगा बट हम लोग जब तक बैठे हैं दोस्तों आपके साथ धोका नहीं होने देंगे और आपको बताएंगे इस डबबे के अंदर क्या-क्या चीज़े हैं और क्या यह फोन एक्चुली 20 अरबे का बनता है या नहीं बनता तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं इसके अंदर की कुछ चीज़ें दोस्तों फटा फट से हम लोग इसको चाकू छूरी से अंबॉक्स कर लेते हैं तो इसको ऐसे करके काट लेंगे दोस्तों मैं मजाक मर रहा था मैं तो आप लोग इसको फाड़ चुका हूँ तो इसको खोल लेते हैं फटा फट से अर सल्मान खान जी बड़े गुस्से में देख रहे हैं हमें क्योंकि वो पुरानी वीडियो से भी हमारी पसंद नहीं थे मतलब खुश नहीं थे तो इसको साइड में रख देते और आगे चलते हैं आगे देखते हैं क्या क्या चीजे हमें देखने को मिलेंगी हमने डबुए को रख दिया साइड में और यहाँ पे लिखाए and welcome to Realme Family ओक 요र्य यहाँ पर कुछ कागज-बत्र जो की बताये थे मैंने आपको किताबे हम पढ़ते नहीं है और किताबे जो हमने पढ़ी है वो इस टाइब की होती नहीं है तो चलिए दोस्तों आगे पढ़ते हैं इसको इस साइड में पटक देते हैं औरे ये क्या डिकसी जोश सल्वान खान जी की ब्रेंडिंग यहां बेबी फुली लाश्टिक फुली फंटास्टिक वा भई वा क्या बात है क्या बात है तो दोस्तों रियल मी ने करा है एक नया टाइब वो है डिकसी के साथ तबी तो हमारे सल्मान ब्हाई की फोटो आती है इसके उपर तो दौस्तो ये था एक छोटा सा मजाक ये ऐसे नहीं आय था ये ऐसे आये था इसके पन्नी के अंदर आये था खेरे आप सोचें कि सच्ची में ऐसे कुछ गड़बर थी तो यह इस पन्नी में आया था इसको साइड में रख देते हैं और भड़ते हैं आगे आप लोग देख सकते हैं हमारे पास फोन काफी अमेजिंग सा दिखने वाला है काफी प्रीमियम लुक देता है मुझे इसको देखके वन प्लस एट की याद आती है जिसके अंदर फ्रॉस्टेट ग्लास वाली उन्होंने बात करी थी परंतु किंतु लेकिन बहुत कुछ है इसके बीचे तो वो भी आपको बताएंगे वीडियो में आगे चलके फिलाल आप कैई कर एक दोस्तों अपने भगवान जने आपने देखाते इस यह क्या रख यह ja यह क्या चारज्ड नगा के देता है यह क्या चल रहा है और यह मैंने बोल्सके आपका शक्ती 5W का आपका super dart charger जो की बहुत ही amazing चीज है मुझे लगता है most premium item मुझे इस phone की यही लगी है अभी तक और हमने realme 7 का review किया था अगर आपने अभी देख नहीं देखा है तो आप जाके देख सकते हैं उसको भी और आपको बताया तो यह almost लगबग same है physical looks के मामले में मैं आपको दिखा भी देता हूँ आप लोग देख सकते हैं आपर दोनों ही phone हमारे punch hole camera जाए और back में देखेंग तो almost लगबग same ही है वो भी frosted glass लगता है और दोनों ही almost मतलब जो है premium look देते हैं तो मतलब इस चीज में मैं आपको कहूंगा कि यह 15,000 रुपे का phone और यह 20,000 रुपे का phone है तो मतलब कुछ तुक सी नहीं बनती कि आप मतलब same design रखो मैं तो थोड़ी तो महनत करो कि उसको चेंज करो कुछ तो नहीं लाओ बट कुछ नहीं लाते हैं नहीं है यह लोग और इवन मैं आपको सही रहा हूं तो यह जो color मुझे दिख रहा है यह color भी चुराया हुआ है पता है किसका OnePlus का तो OnePlus की बहुत चीज़े चोरी हो रही है चले खेर बात करते हैं अभी अंदर चल आना हुआ है अल्रेडी काफी साथ फोंस में आता है जैसी कि आपका Redmi Note 9 Pro, Redmi Note 9 Pro Max और भी काफी फोनों में आता है इसी के पुराने वे रेंट में यह 7 Pro है 6 Pro में भी आता था I don't know कोई अपग्रेड क्यों नहीं लेके आते हैं यह लोग प्रोसेसर के मामल में जो की काफी ज़ साथ ही साथ उसके लिए एक्स्ट्रा पैसे भी दे रहा हूं तो मैं चाहता हूं कि मेरे पास जो प्रोसेसर हो वो लेटेस्ट आए खेर छोड़िये आगे बढ़ते हैं और बताते हैं आपको इसकी डिस्प्ले के बारे में तो दोस्तों आप लोग जैसे की देख सकते हैं य जो की काफी अच्छा दिखता है स्टनिंग दिखता है और यह FHD प्लस है साथ ही साथ दोस्तों इसके अंदर एक काफी अच्छा अपग्रेड मिला है जो की है यह एमॉलेट स्क्रीन है तो दोस्तों एमॉलेट स्क्रीन होने की बज़े से यह और भी अच्छा डिस्प्ले हो मुझे वह 98 का refresh rate missing है साथ के सथ दोस्तों अगर मैं brightness की बात करो तो यह 600 nits तक की brightness जो की काफी अच्छी मानी जाती है और आप लोग देख सकते हैं काफी ज्यादा तो यह काफी अच्छी चीज मुझे इसमिल लगी दोस्तों बात करते हैं आगे आगे बात करें तो दोस्तों यह 90.8 की इसकी screen to body ratio आप लोग देख सकते हैं इसकी चिन जो है almost कम ही है ज्यादा नहीं है और काफी मतलब मैं कहूंगा काफी कम है और दूसरी मैं और important बात करेंगा जो कि आपको कोई भी बात नहीं कर रहा है यह जो आपका punch-hole camera है दोसरे punch-hole camera भी इसका छोटा है in comparison to other phones just like POCO X2 हो गया या फिर कोई भी phone हो गया जिसके अंदर punch-hole camera आता है वो उससे ज्यादा छोटा है यह even realme 6 pro के camera से भी काफी छोटा है यह और आपके realme 7 का जो punch-hole camera उससे भी है चोटा है तो it's like जैसे कि MI10 में आता है या आजकल note 20 ultra में आता है उस type का छोटा camera है जो की काफी अच्छा और amazing मुझे देखने को लग रहा है यह एक premium look को देता है आपके पूरे phone को ठीक है दोस्तों अब बात करते है इसकी back की तो दोस्तो back जो है आपका दिखता frosted glass है बट यह plastic है totally तो दोस्तों दोका मत खाना यह है plastic की बट ग्लास जाज़ा दिखता है glass is glass glass can break बट यह plastic है तो plastic का दोस्तों कहानी simple सी बात है कि अगर नीचे गर जाता है तो break होने के कम chances है which is good ठीक है तो durability भड़ जाती है बट इस scratchable होता है तो उ सामने यह मतलब in screen fingerprint sensor मिलता है जो कि एक अच्छी चीज है और आपके पास यहां पे कोई fingerprint sensor नहीं मिलता है बस fingerprint sensor अंदर in screen मिलता है साथ में आपके पास face unlock है जो कि मुझे इतना अच्छा नहीं लगा है जैसे कि आप लोग देख सकते हैं यह मैंने खोला आप लोग देख सकत हैं कि यह नॉर्मल fingerprint sensor जैसा ही है कि जैसे कि आपका oneplus या फिर वीव के अंदर आता है which is optical based and which is fine मतलब सही है ज्यादा बुरा ही मैं इसकी करूंगा नहीं ठीक है दोस्तों आगे बढ़ते हैं इसके अंदर बात करते हैं इसके आगे कुछ और चीजों के बारे में जो कि है ख आपको पावर बटन मिलता है और कुछ नहीं मिलता है और साइड में आपको ग्लॉसी फिनिश में मैट फिनिश में आपको यह साई बॉडी मिलती है ओपर आप लोग देख सकते हैं यह noise cancelling microphone साइड में आपका सिम एजेक्टर सिम ट्रे है बेसिकली वाल्यूम रोकर है और पीचे अगर आप देखें तो यहाँ पर speaker है USB-C charger 3.5 mm jack और साथ में आपको microphone मिल जाता है विच इस फाइन दोस्तों अब बात करते हैं आपके speaker की जो की काफी important है तो speaker जो है आपका इसके अंदर dual speaker मिल जाता है stereo speaker मिलता है आपको sound करता हूँ कि sound कैसा करता है तो दोस्तों YouTube पे खोल के एक बार एक गाना चला कर देखते हैं NCS का की कैसा लगता है speaker तो दोस्तों speaker जो है हमारा काफी अच्छा लगने वाला है मैं आपको sound सुनाता हूँ इसको और चुप हो जाता हूँ कर दोस्तों एक बहुत बुरी चीज़ बिसाता हूँ आपको इसके बार में यह जो है वाइबरेट काफी अच्छा खासा करता है और यह स्टीयो स्पीकर्स में देखा है कि जब भी ऐसे डूल स्पीकर्स आते हैं तो आपको वाइबरेशन की काफी जाए अच्छी खासी तो दिक्कत आती है जब मैं गाना बजा रहा हूं तो पीछे बैक जो है काफी जादा वाइबरेट कर रहा है तो अगर आप लॉंग कुछ भी सुनते हैं फोन के अंदर स्पीकर के ऊपर तो आपको इतना अच्छा यह नहीं लगने वाला है ठीक है दोस्तों आगे बढ़ते हैं आपके अंदर इसके अंदर सपोर्ट आता है दोस्तों अल्ट्रा वाइड कामरा जो है आपका वह 8MP का है वह 119 डिग्री वाइड इमेज ले सकता है विच इस ऑल्सो गुड दोस्तों एक कमी मुझे इसके फोन के अंदर लगी अगर मैं इसके अंदर कामरा ओपन करता हूं आपको कुछ फोटो दिखाने कुश्च करूं तो फोटो में मैंने जब कैप्चर करी तो मैंने देखा कि यह थोड़ा ओवर सेचुरेट कर रहे है फोटोस को विच इस बाड और मतलब यह एक्चुली इस कामरा के साथ दिक्कत है मैंने काफी सारे शॉट्स लिए बट दोस दोसो बात करता हूं स्पेशल चीज की बारे में तो स्पेशल चीज उसो है इसके वीडियो के अंदर आपको यहां पर बुके एफेक्ट मिल जाता है लाइब वीडियो के अंदर विच इस वेरी गुड और साथ ही साथ आपको फिल्टर भी मिलते हैं वह भी बहुत अच्छ दोस्तों अल्टर मैक्रो होने के साथ-साथ इसके अंदर आपको पास एक एकसपर्ट मोड है जिसके अंदर आप जो है फोटो की सकते है बेसे क्लिए प्रो मोड कैमरा है नहीं राइट दोस्तों सॉरी यहां पर एक मुवी मोड है विच इस डेर आप उसको एक तरिके जैसे Note 20 Ultra में मिलता है वैसी आपको इसके अंदर के अंद भी एक प्रो वीडियो मोड मिलता है जो की बहुत ज़्यादा नेलेड है अगर आप धंग से वीडियो को शूट करना चाहते हैं तो दोस्ति यह होगी है हमारी कैमरा के बारे बारे बात अगर मैं फ्रेंट कैमरा भी बात कर डिप्लीट होती है और साथ ही साथ 4500 एमेज की बैटरी होने के साथ साथ 65 वाट का सूपर डाट चार्ज आता है जो की काफी अची चीज़ है 15 मिनेट में 40 50% चार्ज कर देगा जो की मतलब अगर आपका जाले डिप्लीट भी करती है तब भी आपको कोई टेंशन लिनी साथ में दोस्तों इसके अंदर जो राम रोम आता है वो LPDDR 4X आता है और UFX 2.1 का सपोर्ट है इसके अंदर साथ में दोस्तों इसके अंदर जो कमी है वो बतायता हूं फटाफट से अगर आपको एप्लिकेशन इंस्टॉल करने जाते हैं तो उसके अंदर आपको आड्स दे जाते हैं वो भी एक इशू है थर्ड है इसके इसके नाइन्टी हर्ट का रिफ्रेश्ट रेट निये विच इस बाट इंदर आपको सेपरेट स्ट्री काड्स लॉट मिलता है विच इस गुड अंद इसका जो वजन है इसका वर्जन रियल्मी 7 से कम है रियल्मी 7 का 180 वह ना मिलता है मतलब आप HD content देख सकते हैं easily साथ में camera 2 API का भी आपके पास support है notification light नहीं है FM light नहीं है साथ ही साथ दोस्तों जो इसका entry to score है वो इसका realme 7 से कम है अभी जब speed test करेंगे तब आपको उसकी details भी देंगे तो उमीद करता हूं दोस्तों आपको वीडियो पसंद आई होगी अगर पसंद आई है तो प्लीज से लाइक कीजिए शेय कीजिए साथ इसाथ हमाई चनल को सस्क्राइब भी कर लीजिए